हेलो दोस्तों, आपका ICIT Online Classes के चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल को बनाया गया है विशेष तौर पे कंप्यूटर के विभिन्न सब्जेक्ट्स को हिंदी भाषा में पढ़ाने के लिए। इसमें आपको office, programming, web technologies, RDBMS, DBMS, accounting software के बारे में अच्छे से सिखाया जाएगा। मैं संतोष कुमार गुप्ता आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मेरा वीडियो अगर अच्छा लगे तो शेयर बटन पर क्लिक करके ज़रूर शेयर करें, लाइक बटन पे क्लिक करके इसे ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके बेल आइकन को ज़रूर सेलेक्ट करें। तो चलिए दोस्तों, आज का मैं क्लास स्टार्ट करता हूँ। जैसे हम लोगों ने एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट किया था Python. तो Python के हम लोगों ने तीन पार्ट पढ़ लिए हैं, तीन ट्यूटोरियल पढ़ लिए हैं। इसमें पहले वाले पार्ट में हम लोगों ने Python का इंट्रो सीखा था। दूसरे वाले में Python के जितने भी Tokens हैं, वेरिएबल्स हैं, Data Type हैं, इनके बारे में बात चली थी। और तीसरा पार्ट जो था उसमें हम लोगों ने Decision-Making के अंतर्गत इफ़ और if else के बारे में बात किया था। आज का जो हमारा सब्जेक्ट होगा वो Python में Loops के बारे में होगा। Loops किसी भी programming language का सबसे मेन फंक्शन होता है, Features होता है। अगर आप किसी क्रिया को एक से अधिक बार दोहराना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोग लूप का प्रयोग करते हैं। तो जैसे सी, सी प्लस प्लस, जावा में आपको Loops की सुविधा मिलती है, for loop, while loop, do while loop, उसी ही तरीके से आपको Python में भी Loops की सुविधा मिलेगी। तो चलिए बात करते हैं कि Loops क्या है और इसके लिए कौन-कौन से हमें फंक्शंस मिलेंगे, Features मिलेंगे लूप बनाने के लिए हमारे Python में। तो देखिए, जैसे मैंने यहाँ पे बताया है पहले लूप के बारे में कि लूप होता क्या है। तो अभी जो आप प्रोग्राम लिखते हैं वो प्रोग्राम में जितनी भी लाइनें आप लिखते हैं वो एक करके एक बाई एक सिक्वेंसली एग्जीक्यूट होता है। कभी-कभी क्या होता है कि हमें किसी एक स्पेसिफिक कोड को कई बार रिपीट कराना होता है, तो इस उद्देश्य के लिए हम लोग Loops का प्रयोग करते हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आपने कोई प्रोग्राम बनाया है, आपके प्रोग्राम में अगर 50 लाइंस का कोड है तो आपके वन बाय वन सारे लाइनें एग्जीक्यूट होते हैं, उनका आपको रिजल्ट दिखता है। पर किसी कारण से आपको लगता है कि हमारा जो 10 से लेके 15 लाइन वाला स्टेटमेंट है उसे मुझे रिपीट कराना है, तो रिपीट कराने के लिए उतने स्टेटमेंट आपको दोबारा लिखना पड़ेगा। पर अगर आप चाहते हैं कि ये काम हम अपने Python language से करा लें तो आप लूप का प्रयोग कर सकते हैं। तो लूप का क्षमता होता है कि ये किसी स्पेसिफिक कोड को स्पेसिफिक कोड को रिपीट करता है एक से अधिक बार, और वो एक से अधिक बार यानी एक टाइम होता है जो हमें बताना होता है। तो इससे एक रीयूजेबिलिटी आती है, हमें बार-बार कोडिंग नहीं लिखना पड़ता है, ये इसका मेन फ़ायदा होता है।
हमारा जैसे बाकी का language है उसी ही तरीके से हमारे पास Python में भी Loops की सुविधा मिलेगी, जिसमें आपको for loop मिलेगा, while loop मिलेगा, do while loop मिलेगा। तो ये तीन वैरायटी के Loops हैं जो आपको Python में मिलेंगे। मकसद लूप का यही है कि आप इससे रिपीटिंग का काम कर पाएँ, इटरेशन का काम कर पाएँ, दोहराने का काम कर पाएँ, ये इसका बेनिफिट होता है। तो चलिए पहले बात कर लेते हैं ये for loop क्या है। तो for loop जो है ये बहुत ही कॉमन, बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही सहज लूप होता है। जितने भी प्रोग्रामर्स होते हैं वो for loop को यूज करना बहुत पसंद करते हैं, चूँकि ये बहुत इजी होता है। For loop को विशेष तौर पे हम लोग तब यूज करते हैं जब एक निर्धारित समय हमें पहले से पता हो कि ये क्रिया कितनी बार होगी, और ज़्यादा ये बेनिफिट होता है सी वगैरह language में ऐसे हमें एरे वगैरह मिलते थे तो एरे के एलिमेंट्स को विजिट करने के लिए for loop बेहतर होता था। तो ऐसे ही हमारे Python में हमें लिस्ट, टपल, डिक्शनरी आगे हम लोग पढ़ेंगे। तो इनमें चूँकि लिस्ट बनता है, एक से अधिक डेटा एलिमेंट्स होते हैं, तो उन्हें विजिट करने के लिए, उन्हें ट्रेवर्स करने के लिए हम लोग for loop को ज़्यादा यूज करते हैं। फिलहाल for loop Python में जो होगा ये आपके स्टेटमेंट को या किसी हिस्से, आपके प्रोग्राम के किसी हिस्से को एक से अधिक बार दोहराने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। For loop का जो सिंटेक्स होता है, सिंटेक्स इसका बहुत सिंपल है। सिंटेक्स में क्या होता है कि आपको फार लिखना होता है, फिर फार के लिए एक Variable आपका होता है, फिर आपको इन लिखना होता है, इन एक कीवर्ड है, और एक सीक्वेंस लिखना होता है। सीक्वेंस में हमें ये बताना होता है कि हमारा जो लूप होगा वो कहाँ से शुरू होके कहाँ तक जाएगा। अभी एग्जाम्पल में आप देखिएगा। और इसके साथ भी ये इंडेंटेशन का निशान लगता है, और इस इंडेंट के लेवल में जितने भी स्टेटमेंट आप लिखेंगे वो इस for loop के अंदर एग्जीक्यूट होगा, और आपके सीक्वेंस में जो बताया गया होगा कि आपका लूप कितने टाइम चले उस प्रकार से ये एग्जीक्यूट करता है। ऐसे ही आपका एक आता है while loop. While loop जो होता है इसे हम लोग प्री टेस्टेड लूप या एंट्री कंट्रोल लूप बोलते हैं। इसे प्री टेस्टेड या एंट्री कंट्रोल लूप इसलिए बोला जाता है चूँकि इसमें हम लोग while loop जब बनाते हैं तो शर्त यानी अपना कंडीशन इसके साथ पहले ही लिखते हैं। तो अगर कंडीशन ट्रू होगा तो वो इसके ब्लॉक में आएगा और जो स्टेटमेंट लिखे होंगे वो एग्जीक्यूट होंगे। तो इसीलिए इसे प्री टेस्टेड लूप के रूप में आना आता है। ये हमारे कोड को तब तक एग्जीक्यूट करता है जब तक हमारे द्वारा बताया गया एक्सप्रेशन ट्रू होता है, और जैसे ही हमारा एक्सप्रेशन फॉल्स होता है तो ये लूप से बाहर आ जाता है। तो ये इसका नेचर है while loop का काम करने का।
अब आपका आता है do while loop. Do while loop वैसे अगर Python को छोड़ के सी या सी प्लस प्लस जावा में बात करा जाए तो do while loop जो होता है ये उसी ही प्रकार से काम करता है जैसे हमारा while loop होता है। बस ये जो होता है इसमें कंडीशन चूँकि बाद में चेक किया जाता है, इसीलिए इसे पोस्ट टेस्टेड या एग्जिट कंट्रोल कंट्रोल लूप बोला आता है। इसमें एट लीस्ट एक बार काम हमारा हो जाता है, भले ही कंडीशन हमारा फॉल्स क्यों ना हो। तो जब ऐसा लूप बनाना हो जिसमें शुरू में हमें कंडीशन नहीं चेक कराना है, एक बार क्रिया करा ही देना है, अगला क्रिया तब होगा जब कंडीशन ट्रू होगा, तो उसके लिए अच्छा होता है कि हम लोग do while loop का प्रयोग करें। आपको जान के बड़ा ही आश्चर्यचकित होगा कि हमारा Python जो है वो do while loop को सपोर्ट नहीं करता है। हमारे Python में हमें do while loop की सुविधा नहीं ही मिलेगी। हाँ, अगर आप चाहते हैं कि हम do while जैसा एक लूप बना लें, do while जैसा एक लूप बनाने का अर्थ ये हो रहा है कि एक बार एटलीस्ट काम हो, अगली बार तब होगा जो कंडीशन ट्रू होगा, तो हम do while do while वाले लूप का जॉब while loop के मदद से कर लेंगे, जो अभी मैं एक प्रोग्राम के जरिए आपको दिखाऊंगा। वहाँ हम लोग programming की कोड ऐसे लिखेंगे, राइटिंग ऐसे करेंगे कि वो बिहेव करेगा do while loop के तरह। बाकी do while नाम का कोई कीवर्ड या सिंटेक्स हमारे Python के द्वारा सपोर्ट नहीं होता है। तो स्पेशली हमारे Python में हम लोग दो लूप का प्रयोग करेंगे। एक लूप जो हमारा होगा वो फॉर लूप होगा, एक लूप जो होगा हमारा while loop होगा। किसी विशेष परिस्थिति में अगर आपको लगेगा कि हम do while जैसा नेचर का लूप चलाना चाहते हैं तो हम वाइल के ही मदद से do while वाला कॉन्सेप्ट कर लेंगे। उसके लिए अभी मैं आगे आपको एक प्रोग्राम दिखाऊंगा जिसमें इन do while वाले चीज़ को करके दिखाया जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारा कि फॉर लूप क्या होता है, while loop क्या होता है, do while loop हालांकि नहीं सपोर्ट कर रहा है पर वो क्या है, इसकी चर्चा हम लोगों ने करी। अब हम लोग क्या करते हैं, Python में आते हैं और Python के अंदर हम लोग इन लूप को जांचते हैं कि इनकी programming कैसे होती है। तो कुछ छोटे-छोटे एग्जाम्पल हैं प्रोग्राम के जिन्हें मैं आपको यहाँ पे यूज करके दिखाऊंगा। अब चूँकि इसका जो एडिटर है इसमें जो कोड लिखे होते हैं वो बहुत छोटे-छोटे नज़र आ रहे हैं, इसमें कोई फॉन्ट साइज को बढ़ाने की भी फैसिलिटी नहीं है। तो मैं क्या करता हूँ, उस एरिया को जूम कर देता हूँ जिस एरिया में हमारा कोड लिखा हुआ है। तो आपको क्या करना है, अपने इस कोड पे विशेष तौर पे ध्यान देना है। तो जैसे देखिए, मैं एक साधारण लूप बनाना चाहता हूँ। उस लूप में मैं चाहता हूँ कि हमारा जो लूप है वो वन से लेके टेन तक, टेन टाइम तक चले। तो देखिए, चूँकि Python में Variable का डिक्लेरेशन हमें नहीं करना होता है, तो मैंने यहाँ फार लिखा, मैंने यहाँ आई लिखा, मैंने इन लिखा। आई एक Variable हो गया, फार एक कीवर्ड हो गया, इन एक कीवर्ड हो गया, और ये है आपका सीक्वेंस, यानी रेंज फंक्शन की मदद से हम लोग सीक्वेंस बनाते हैं कि हमारा काम कितनी बार होगा। तो यहाँ मैंने लिखा है कि ये वन से लेके टेन तक जाएगा। तो ये क्या करेगा क्या कि वन से लेके टेन तक का नंबर जनरेट करेगा और वो आपको दिखाएगा। यहाँ मैंने कॉलन का निशान लगाया है और इसके ब्लॉक में मैंने केवल प्रिंट आई एक स्टेटमेंट लिखा है। तो ये करेगा क्या कि जो लूप हमारा जनरेट होगा वन से लेके टेन तक, उसको हमें दिखाएगा। एक बात का विशेष ध्यान रखना होगा आपको, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे जो हमें रिजल्ट मिल रहा है वो मिल रहा है रिजल्ट, मगर वन से लेके नाइन तक मिल रहा है। तो होता क्या है कि जो आप रेंज बनाते हैं उस रेंज में शुरुआत तो यहीं चलता है, पर जब टेन वैल्यू होती है तो यह ऑटोमेटिकली वहीं पे फॉल्स हो जाती है, इसलिए हमेशा ये वन नंबर कम चलेगा। और अगर आप प्लान कर रहे हैं नहीं हम वन से टेन करेंगे तो आपको यहाँ पे वन कामा एलेवन लिखना होगा। तो वन कामा एलेवन लिखने से क्या होगा कि अब आपका जो ये लूप चलेगा वो वन से लेके टेन तक चलेगा। तो आपको यही ध्यान देना होगा कि इसका जब आप लूप चलाएंगे तो आपको एक नंबर जानबूझ करके बढ़ा के देना होगा। अगर आप टेन तक चला रहे थे तो देखिए यहाँ पे नाइन तक ही आया था, और यहाँ अगर आप देखें तो अब हमारा रिजल्ट वन से लेके टेन तक आ रहा है। तो ये एक for loop का साधारण प्रोग्राम था जो मैंने आपको चला के दिखाया। अब इसी में हम लोग और थोड़ा कुछ प्रैक्टिस करते हैं। जैसे मैं प्लान करता हूँ कि मैं एक नंबर इनपुट करूँ और हमारा लूप वन से चलते हुए उस नंबर तक जाए। तो यहाँ मैंने लिखा एन इक्वल इंट, माने इंटीजर टाइप का होगा। इनपुट एक फंक्शन है वैल्यू को इनपुट कराने के लिए, तो वैल्यू जो इनपुट हो उसे मुझे एज ए इंटीजर में ट्रीट कराना है, इसलिए आगे इंट लिखा गया है। और यहाँ पे कहा गया है कि आप एक नंबर इनपुट करिए। तो ये हमारा इनपुट स्टेटमेंट पूरा हो गया। अब हमारा जो लूप चलेगा वो आई से चलेगा। अब हमारा लूप जो चलेगा वो वन से तो शुरू होगा, मगर इंड कहाँ पे होगा, आई पे होगा।
सॉरी एन पे होगा। तो इससे क्या होगा कि ये वन से चलता हुआ और एन में जो नंबर आप इनपुट करोगे वहाँ तक ये लूप जनरेट होगा। तो इसको भी हम लोग करके देख लेते हैं। तो जब आप इसको रन करिएगा तो रन करने पे आपसे ये देख रहे हैं कि एक नंबर इनपुट करने के लिए मांग रहा है। मैंने नंबर दे दिया फोर। तो देखो वन से लेके थ्री तक लूप चल रहा है। मैंने आपको पहले ही सूचना दिया था कि रेंज में जो हम लास्ट नंबर लिखते हैं उससे एक कम चलता है लूप। तो मैंने फोर दिया था, इसलिए ये वन से लेके थ्री तक एग्जीक्यूट हुआ। तो यहाँ मैंने दिखाया कि आप कैसे कोई नंबर इनपुट करेंगे और लूप वहाँ तक ले आएंगे। अब मान लीजिए आपको प्रोग्राम दिया गया होता और आपसे कहा गया होता कि आप वन से लेके टेन तक के नंबर का सम करिए, वन से लेके टेन तक के नंबर का सम करिए। तो अभी फ़िलहाल ये इनपुट वाले स्टेटमेंट की हमें ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ मैं हैश का निशान लगा देता हूँ, तो ये एज ए कमेंट तब्दील हो जाएगा और Python इस लाइन को नहीं पढ़ेगा, नहीं एग्जीक्यूट करेगा। अभी बाद में इसकी नीड होगी तो हम इसे यूज कर लेंगे। चूँकि सम कराना है तो सम कराने के लिए एक Variable लेके उसकी वैल्यू मैंने जीरो इनिशियलाइज कर दी। अब मुझे करना क्या है, वन से लेके टेन तक, तो इसे हम एलेवन तक चलाएंगे भाई साहब। और यहाँ पर हम लिखेंगे s equal s plus I. तो इससे क्या होगा कि s में जीरो है, आई में वन है, तो जीरो वन जुड़ जाएगा तो वन हो जाएगा। अगली बार s में वन में टू जुड़ जाएगा तो थ्री हो जाएगा। इस तरीके से वो सम करता रहे। अभी मैंने यहाँ पे प्रिंट लिखा है, तो अगर आप ध्यान दो तो मैंने यहाँ पे प्रिंट में क्या किया है कि इसी के एक लेबल में इसको लिखा है, तो ये भी for loop के अंदर आ जाएगा। तो इससे होगा क्या कि आपका सम वाला एक बार एग्जीक्यूट होगा, तुरंत प्रिंट हो जाएगा। तो हर साइकिल का जो सम हो रहा होगा उसका आपको रिजल्ट दिखता रहेगा। अगर आप प्लान कर रहे हैं कि नहीं हमारा सम कर ले फिर लास्ट में उसे प्रिंट करे, तो इस प्रिंट को for loop से बाहर रखना पड़ेगा। चलिए अभी फ़िलहाल हम अंदर ही रख लेते हैं। तो इसे सेव किया, सेव करने के बाद में मैंने रन किया, तो रन करने पे अगर आप देखें तो यहाँ वन से लेके टेन तक का नंबर जनरेट हुआ। और अभी चूंकि मैंने s को नहीं प्रिंट किया था, i को प्रिंट किया था, इसीलिए यहाँ पर i के ज़रिए जो गिनती जनरेट हो रही थी वो प्रिंट हुई। अब मैं s को प्रिंट कर लेता हूँ और इसे सेव करके मैं रन कराता हूँ। तो अगर आप रन के आउटपुट में देखिए तो ये वन आया, फिर थ्री आया, फिर सिक्स आया, फिर लास्ट में 55 आ गया। तो चूँकि प्रिंट वाला स्टेटमेंट हम लोगों ने लूप के अंदर डाल रखा था, इसलिए हर एग्जीक्यूशन के साइकिल का सम वो प्रिंट करके हमें दे दिया। तो यहीं से ही आप समझिए कि इंडेंट का क्या फ़ायदा होता है। अब मैं अगर इसे, इससे, इसके इंडेंट से आउट कर दूं, देखो इसके लेवल से अब अलग हो गया, ये फार के लेवल में आ गया, तो ये अब आपके फार के ब्लॉक में नहीं आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि इसके इंडेंट में केवल ये सम वाला फार्मूला आ रहा है, तो केवल वो उसे ही टेन टाइम करेगा और फिर लास्ट में हमारे रिजल्ट को प्रिंट कर देगा। चलिए इस प्रोग्राम को हम लोग एग्जीक्यूट करके देखते हैं। तो यहाँ क्या होगा कि डायरेक्ट आपको 55 रिजल्ट मिल जाएगा। तो हुआ ये कि पूरे लूप के दौरान उसने सम वाले फार्मूले को चलाया और फिर लास्ट में हमें उसने रिजल्ट 55 प्रिंट करके दे दिया। तो बेसिकली यहाँ हम ये नहीं फोकस कर रहे हैं कि आपको प्रोग्राम बनाना मैं सिखाऊं कि नंबर को सम कैसे किया जाता है। मैं स्पेशली फोकस कर रहा हूँ for loop का यूज करना। देखिए Python language ज़्यादातर वो लोग पढ़ते हैं जो कोई ना कोई एक language पहले से पढ़ चुके हुए होते हैं। जैसे किसी ने सी ज़रूर पढ़ा होगा, सी प्लस प्लस पढ़ा होगा, जावा पढ़ा होगा। तो जब आप पहली बार किसी programming language को पढ़ते हैं तो वहाँ हमें बहुत मेहनत करना पड़ता है, क्योंकि हमें प्रोग्राम को भी समझना होता है कि वो कैसे होगा, उसकी लॉजिक लगानी होती है। पर अगर आप एक language पढ़ चुके होंगे अगर, तो यहाँ केवल सिंटेक्स पे ध्यान देना होता है कि यहाँ हमारा for loop कैसे यूज हो रहा है। चलिए एक प्रोग्राम और बना लेते हैं। इस प्रोग्राम का उद्देश्य ये होगा कि हम एक नंबर इनपुट करेंगे और हमारा क्या होगा कि वन से लेके उस नंबर तक नंबर जनरेट होगा और उसका हमें सम मिल जाएगा। तो अगर आप देखो तो मैंने आई वाला जो लूप चलाया हुआ है वो वन से लेके एन तक चलाया है। तो मैं अगर एन में वैल्यू टेन दूंगा तो ये वन से नाइन तक चलेगा, ध्यान दीजिएगा। चलिए अभी बात करेंगे कैसे टेन तक ले जाएं। फिलहाल ये मान लेते हैं कि वन से टेन तक चलेगा, उसी का सम आएगा। तो यहाँ मैं सेव कर लेता हूँ, इसे मैं रन कर लेता हूँ। तो रन करने पे उसने मुझसे नंबर पूछा, नंबर मैंने यहाँ पे टेन दिया। तो आप देखो तो ये नाइन तक ही लूप चला, इसलिए फोर्टी फाइव रिजल्ट आया। तो इस लूप को हमें जानबूझ करके एक जा एक बार ज़्यादा एग्जीक्यूट करना होगा। तो इसके कई तरीके हैं। आपने यहाँ जहाँ n की वैल्यू इनपुट करी थी, इसी के बाद n प्लस आप इसे वन कर दीजिए। तो इससे क्या होगा, n में अगर आपने टेन दिया होगा तो वो एलेवन हो जाएगा, या आप यहाँ भी n प्लस वन भी लगा सकते हैं, इस तरीके से भी बन जाएगा। तो यहाँ मैंने n equal l plus one इसलिए किया क्योंकि जो लूप चलता है फार के मदद से वो वन टाइम कम चल रहा था, तो हमें टेन तक जाना है, इसलिए मैंने यहाँ n की वैल्यू को एक इंक्रीमेंट कर दिया है। अब मैं इसे सेव करता हूँ और फिर इसको मैं रन करता हूँ। तो रन करने पे मैं टेन दूंगा तो फिफ्टी फाइव देखिए रिजल्ट्स आ रहा है, चूँकि मैंने एक साइकिल उसको इंक्रीमेंट कर दिया है। तो ये है आपका for loop. तो for loop को अगर बेहतर समझना है तो आप अपने द्वारा छोटे मोटे प्रॉब्लम ले लीजिए और उन्हीं के मदद से आप उसका प्रोग्राम बनाइए। जैसे चलिए मैं एक प्रोग्राम और बना लेता हूँ कि मैं दो नंबर इनपुट करूँगा और पहले नंबर से शुरू होगा, दूसरे नंबर तक जाएगा, यानी एक रेंज में बनाऊंगा। तो मैंने दो वैल्यू इनपुट कराया। दो वैल्यू इनपुट कराने के बाद पहला वैल्यू अब चूंकि हमारा n हो रहा है और लास्ट हमारा m हो रहा है, इसलिए मैंने m को एक बढ़ाया है। अब यहाँ लिख दिया मैंने n से शुरू होगा और कहाँ तक जाएगा, m तक जाएगा। तो अगर आपने n की वैल्यू वन दे दी तो ये वन से ही शुरू होगा। M की वैल्यू टेन दे दी तो m की वैल्यू एक बढ़ा के ये एलेवन करेगा, तो ये वन से लेके एलेवन तक लूप चलेगा और for loop one time less चलता है तो ये टेन तक ही एक लूप जनरेट करेगा। तो इस प्रोग्राम को भी एग्जीक्यूट करके मैं देख लेता हूँ कैसे ये काम कर रहा है। तो मैंने एक नंबर वन दे दिया, एक नंबर मैंने यहाँ पे टेन दे दिया, तो देखिए इसका आउटपुट फिफ्टी फाइव आता है। तो दोस्तों कोई भी प्रोग्राम जो for loop से आप बना रहे थे वो सारे के सारे प्रोग्राम आप सी वाले यहाँ भी बना सकते हैं। आप फैक्टोरियल का प्रोग्राम बना सकते हैं, आप प्राइम नंबर का प्रोग्राम बना सकते हैं, आर्मस्ट्रांग का बना सकते हैं। तो ये एक बेसिक सिंटेक्स था जो मैंने आपको फार का करके दिखाया। अब मैं आपको while loop के बारे में कुछ प्रोग्राम हैं उनको मैं आपको दिखाता हूँ। तो आपको जैसे मैंने पहले ही बताया था कि हमारा जो for loop होता है इसमें हम लोग कोई लॉजिकल एक्सप्रेशन नहीं देते हैं और हमारा while loop जो होता है उसमें हम लोग एक कंडीशन लगाते हैं। तो चलिए एक सहज लूप तैयार करते हैं वन से लेके टेन तक नंबर जनरेट करने के लिए। मैंने आई की वैल्यू वन कर दी यहाँ पे, मैंने यहाँ लिखा वाइल, वाइल के बाद लिखा मैंने i less than equal ten लिखा, ये इंडेंट के लिए मैंने लगा दिया। यहाँ मैंने लिखा प्रिंट, प्रिंट के बाद मैं यहाँ आई को प्रिंट कर लेता हूँ। अब यहाँ इंक्रीमेंट करना पड़ेगा, आई प्लस वन ये कर दिया। तो ये लूप जो होगा ये वन से लेके टेन तक का एक गिनती जनरेट करेगा। तो इसको भी रन करके देख लिया जाए तो देखिए वन से लेके टेन तक का आपको नंबर मिल रहा है।
तो for loop में क्या होता था कि इंक्रीमेंट ऑटो हो जाता था, हमें वहाँ पे केवल स्टार्टिंग और एंड बताना होता था, मगर वहाँ एक लेस चलता था लूप। यहाँ पे लूप जहाँ तक कंडीशन ट्रू होगा तब तक चलता रहेगा। तो ये वन से लेकर टेन तक के लूप को बनाने के लिए होता है। अब मैं बात कर लेता हूँ कि वन से लेकर टेन तक के नंबरों को मुझे सम कराना है। तो सम कराने के लिए यहाँ एक Variable की वैल्यू आप ज़ीरो कर लीजिए, यहाँ आप s equal s plus i कर लीजिए और आपको i की वैल्यू को इंक्रीमेंट कराना होगा। तो ये दो स्टेटमेंट आपके वाइल में रहेंगे। पहला सम वाला फार्मूला हो गया, दूसरा हो गया i की वैल्यू को एक साइकिल इंक्रीमेंट करना। अब मैं यहाँ पे प्रिंट करूँगा अपने सम वाले रिजल्ट को। तो अब मैं इसको अगर रन करूँगा तो आप देखो ये वन से लेके टेन तक का जो सम आ रहा था फिफ्टी फाइव वो आपका आता है। तो इस तरीके से while loop का ये सिंटेक्स है, आपको ये यूज करके देख लेना होगा। तो मैंने आपको for loop के बारे में बताया, मैंने आपको while loop के बारे में बताया, मैंने अपने तरफ से कुछ programs आपको बना के दिखाए। आप इन प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करके देखिएगा और अगर आपके मन में कोई डाउट होगा तो उसको आप ज़रूर पूछिएगा। एक प्रोग्राम मैं आपको सोच रहा हूँ do while वाला भी करके दिखाऊं। जैसे मैंने बताया था कि हमारा जो Python होता है वो do while loop को सपोर्ट नहीं करता है। तो अगर हमें do while loop बनाना हो फोर्स करके तो उसके लिए हमें while loop की ही सहायता लेनी पड़ती है। जैसे यहाँ मैंने आई की वैल्यू वन कर दी है, फिर यहाँ मैंने लिखा है while true. While true का मतलब ये हुआ कि इस ब्लॉक के अंदर जो भी एक डिसीजन मेकिंग वाला काम किया गया है, जब तक इसकी वैल्यू ट्रू होगी तब तक ये लूप चले। चूँकि आई की वैल्यू वन है, अब ये पहली बार तो कोई कंडीशन का मूल्यांकन हो नहीं रहा है, भले ही ये फॉल्स हो नीचे वाला, तो ये यहाँ आ जाएगा, यहाँ आने पे आई की वैल्यू वन प्रिंट कर देगा। अब आई की वैल्यू बढ़ेगी। अब यहाँ बाहर निकलने के लिए आपको एक ब्रेक कीवर्ड का प्रयोग करना पड़ेगा। ये ट्रू लूप हो गया, यानी ये इनफाइनाइट लूप बनाएगा। ये अपने लूप से तभी बाहर निकलेगा जब आप ब्रेक कीवर्ड का यूज करेंगे। तो यहाँ चूंकि ब्रेक किया गया है तब जब आई की वैल्यू फाइव से बड़ी हो जाएगी। तो इस प्रोग्राम को अगर रन करके देखा जाए तो आपको वन से लेके फाइव तक का गिनती यहाँ पे मिल जाता है। अब मैं यहाँ पे काम ये करूँ कि यहाँ मैंने लिख दिया टेन।
क्योंकि ये ट्रू लूप है तो ट्रू लूप का मतलब ये हुआ कि ये इस लूप में आ ही जाएगा। तो यहाँ टेन प्रिंट कर देगा और टेन प्रिंट करने के बाद में आई को इंक्रीमेंट करेगा, एलेवन होगा, ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। तो कंडीशन फॉल्स, सॉरी ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी चूँकि एलेवन फाइव से बड़ा है और आप लूप से टर्मिनेट हो जाएंगे। तो यहाँ ये कंडीशन फॉल्स होते हुए भी एक बार काम करेगा और जैसे ही ये ट्रू होगा आप बाहर आ जाएंगे। ये जूम में आप देखिए आई की वैल्यू मैंने टेन करी है और यहाँ ट्रू लूप लगाया है। ट्रू का मतलब ये लूप इन्फिनाइट लूप बनाएगा। यहाँ मैंने आई को प्रिंट किया है, अब टेन एलेवन हो गया, एलेवन चूँकि फाइव से बड़ा है तो ब्रेक हो जाएगा। तो यहाँ हुआ ये कि कंडीशन हमारा ट्रू है, आई की वैल्यू टेन शुरू में ही भी है, मगर चूंकि ये डू वाइल वाले नेचर में लूप बनाया गया है कि एटलीस्ट ये एक बार काम कर ले, इसलिए ये आपका एक बार काम करेगा। तो एक बार काम करेगा तो देखिए टेन आपको प्रिंट करके दे दिया। तो दोस्तों यहाँ मैंने आपको while loop, do while loop, for loop के बारे में बताया, उसके मैंने कुछ programs भी करके दिए हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो आप उसको ज़रूर लाइक करिएगा। आप मेरे वीडियो को सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर सेलेक्ट करिए, जिससे मैं कोई नया वीडियो डालूं तो उसका अलर्ट आपको तुरंत मिल जाया करेगा। तो आज का क्लास मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। Thank you.